के वरी वरी गूड इविनिंग तो गोडेशनल इंकम में अभी तक हम टाइपस अब गुर्स समझ चुकें इंटे इंट्रमीडेट गुड्स और फाइनल गुर्स मी समझ चुकें इसके बीच में हम डिफरेट भी कर चुकें और इस चीज़ पे के हम ँच्छी से समझ है कि निच्टनल कम मिसिकली क्या होता है और निच्टनल इंकम के अंदर रहुत से हम के बारे में समझेंगे तो बचいて सबिण टॉपिक का नाम है आप भी लिख लेंगे अगर कुलर फ्लो और जो सर्कुलर फ्लो हमारा बेसिकली आज की क्लासिस में जो हमारा टॉपिक चलेगा टू सेक्टर इन टू सेक्टर तो सर्कुलर फ्लो इन टू सेक्टर इन टू सेक्टर में बिसकली बचे दो सेक्टर कौन कौन से हम ले रहे हैं दो सेक्टर हम ले रहे हैं एक हाउसोल्ड और एक हम ले रहे हैं फॉर्म दो सेक्टर तो दो सेक्टर में किस तरीके से सर्कुलर फ्लो होता है हम इस चीश को समझेंगे अब बच्चे दो सेक्टर एक हाउसोल्ड सेक्टर है और एक हमारे पास पर फॉर्म है तो हाउसोल्ड सेक्टर के बारे में अगर हम समझते हैं तो हाउसोल्ड सेक्टर सरक्लर दो का मतलब क्या हो गया कि सले को जी सर्पुलर फ्लोफ说 के ग्हों गोह में जाता है इसको मुझे इसंसर्कुलर क्या रॉप्लोफ को शम्मजने के लिए आपकर समझनी होगी अ हम ओऊ है यहाँ पर आपเลर हाउसल्ट लेंगे हाउस होल्ड और एक आप ले लिजिए फॉर्म अब बेस्क लिए होता क्या है कि हाउस होल्ड से फॉर्म को क्या क्या चीज़े जाती है किसी भी हाउस होल्ड से फॉर्म को क्या क्या चीज़े जाएंगे सबसे पहले हाउस होल्ड से एक फॉर्म को पूछिए जाएंगे Goliath मुल hecho wire कर वाता है Set अगर आप देखेंगे तोकिद्ध एस को सबसे पहले अपने लिए एक को सबसे पहले लेबर देता है एक फॉर्म को land देता है, firm को capital देता है, यह सारे चीज़े कहीन या कहीन घाउस होल्ड से ही firm को जाती है, कोई भी goods and services जो प्रडूस हो रही है एक firm में, तो his firm में उस goods and services को प्रडूस करने के लिए जो resources के हमें requirement होती है, उस resources को हम factor बोलते हैं, तो यह फेक्टर जो एबिलेबल होता है किसी भी फॉर्म को तो एक वह आउस होल्ड से जाता है अब अमभानी जी का कोई एक फर्म है तो एक अमभानी जी उठकर के खुझ आधा इंटरेप्नियोर जा रहे हैं तो वह कहां से जा रहे है धर से उठकर के परिवाद से तो कोई उठकर गया है तो वह हाउस होल्ड से गया था इंटर्पनियोर जमीन तो किसे ने अपनी जमीन दी वहाँ फर्म खोलने के लिए चाहे उसके बदले में रेंट ले वह एक अलक चीज़ है बट यह जमीन कहां से आई एक हाउस होल्ड से आया किसी ने पूंजी लगाया उसमे हाउस होल्ड से फेक्टर हम एविलेबल करवाते हैं तो रिसोर्स को हैं फेक्टर बोलते हैं इस पात कर धाना किएगा तो कुछ चीज़ें यहां से जाएंगे जैसे कि एक्जामपल के लिए लेबर पहली चीज़ें जो जाएंगी लेबर दूसरी चीज लेंट सबसे पहले से तो एक हाउस होड से आपको एक इन्टरेपरिनियोर जाता है उसके बाद दूसरी चीज पे आप कुछ भी रिस्टे है लेबर इसके बाद आपका क्यापिटल भी एक हाउस होड जाता है उसके बाद आपका लैंड लेबर कैपिटल और इंट्रेपनियूर लैंड लेबर कैपिटल और इंट्रेपनियूर यह चीजे एक हाउस्वोर्ट से फर्म को जाती है और इन चीजे को हम बोलते हैं फैक्टर सर्विसिस इसको हम बोलते हैं फैक्टर सर्विसिस क्लियर है और फर्म क्या करते हैं फर्म इन चीजों को फाइनल गुड्स पे कनवर्ट करती है कि फ़र्म इसको क्या करेगी एक फैसल की अंदर कनवर्ट करेगी इने रिसॉर्सिस को यूज कर करके इन फैक्टर सर्विसिस को यूज करकर और फैनल गुड्स में गुर्टन सर्विसिस में इससे गुड्स एंज सर्विसिस बनेगा गुड्स एंज सर्विस और ये गुड्स एंज सर्विसिस जो बनेगा ये बापस हाउसरोड के पास में अधर रिटन लॉट जाएगा अब हम सब के पिताया हम सब करें तो यहां पर जो बी चीजे हमारे दुआरा होती है हम एक परिवार हैं सारी फैमली एक आउसल्ड मिक कंसिडर कर लीजे जो भी हमारे दुवारा होती है बापस हम उसके चीश को रिसीव कर लेते हैं तो यह सरकुलर फ्लो हुआ यह नहीं हुआ बताएं मची तो यह एक तरीके का आपका सरकुलर फ्लो हो गया और इस फ्लो को हम जो नाम देते हैं इस फ्लो का हम रियल फ्लो कहते हैं इस फ्लो को हम जो है रियल फ्लो कहते है यह चीज़ समझवाएं आपको रियल फ्लो क्या होता है एक चीज़ आप और समझेए प्रेक्टर सर्विस तो आपसको संज में आ गया पहले आप यह देख लीजिए तो कुछ है तो फ्रेक्टर सर्विस क्या होता है प्रेक्टर सर्विस बच्चे क्या होगा इंट्रेप्नियोर लैंड एक दो लेबर कैपिटल एंट्रेप्नियोर लैंड लेबर कैपिटल यह चार उफ क्या होते फ्रेक्टर सर्विस इस होते हैं और एक होता है फ्रेक्टर पेइमिंट अगर कोई इंट्रेप्नियोर है अगर कोई बिजन स्टार्ट करते हैं इंट्रेप्नियोर का मतलब क्या होता है वो जो कि करता है जो कि जिसके दर रिसक लेने की कैपिसिटी होती है उस से में इंट्रेप्नियोर किया एकथ परवाद भीयूं परवाद भी हो सकते हैं फिर भी वह चीछ तो वह वो भी एक एधा इंट्रेप्नियोर है तो जितने भी पर्डूसर होते हैं वो सारे के सारे इंट्रेप्नियोर होते हैं जो बिजनस करते हैं इंट्रेप्नियोर होते हैं क्योंकि बिजनस में प्रॉफिट भी हो सकता है यह बात पता होते हुए भी वह काम कर रहे हैं कहीं नहीं में वह लॉट का रिस्क ले रहे हैं तो इसलिए उसको एक इन्ट्रेप्नियोर क्याते है और बिना इन्ट्रेप्नियोर के आप किसी भी चीज़ को प्रॉडश करी नहीं सकते हो तो यहां पर entrepreneur सबसे पहले आता है, फिर entrepreneur के आने के बाद, आपको वो land को arrange करता है, फिर वो labor arrange करता है, फिर वो capital arrange करता है, और इन सब चीज़ों को use करते वे, वो किसी ने किसी goods या फिर services का फ्लक्शन करता है, तो उसी तरह के से अब जो entrepreneur आया है, वो ऐसा क्यों कर रहा है, उ तो मिलेगा क्या, इससे उसको बहुत कुछ मिलेगा, एक जो entrepreneur है, बच्चे, उससे उसको, एक entrepreneur है, एक जो land available करवा रहा है, जो labor available करवा रहा है, और जो capital आपकर अगर अगर आप देखेंगे, जो entrepreneur है, उसको उसको क्या मिल रहा है, प्रॉफिट, और जो लेंड अबेलेबल करवाएगा उसको उसके लिए क्या मिल जाएगा और जो लेबर है उसको क्या मिल जाएगा टाट कि एजीज और जो capital है उसको क्या में जाएगा इंट्रेस्ट यह बात समझ में आई किसे कोई डाउट तो अगर मैं बताता हूं गोड्स और सर्विसिस के फ्लो की जो आपने पीछे पढ़ा न इसको फिजिकल फ्लो भी कहते हैं और सबसे पहले हाउट से निकल करके फिर फॉर्म से वह बापस फाइनल गोड्स में बन करके वह बापस हाउट को वह रिसीव हो जाता है तो अगर मैं बात करूं किसली रियल अनिसके वह लोगे को कि अगर मैं बात करूं तो इंसको हम तो यहाँबकर स्वेंश को फाइनल पन करके वापस यूमिनल फलोकी तहीं हाज्ब Niceुकि दरहाएं लेके इस में चैने को मिलेगा कि अगर मैं बात करूँ अचलो सर्कुलर स्लोव है ना सर्कल के फॉर्मेटर समझनी कुश्य केजिए दो चीज़े हैं ठीक है एक आपके पास में हैं बच्चे हाउसोल्ट हाउसोल्ट और एक आपके पास में हैं अब हाउसोल्ट और फॉर्म के अंदर अगर मैं बात करूं तो मनी का फ्लो कैसे होता है सबसे पहले एक फर्म से मनी का फ्लो सुरू होता कैसे फर्म या जैसे कि रेंट दे रहा है लेबर को वेजिस दे रहा है जिसका कैपिटेल उसको इंट्रस्ट दे रहा है रेंट वेजिस इंट्रस्ट और प्रॉफिट दे तो कुछ फर्म से निकलती है और ये कहां जाती है फिर ये एक हाउसोल्ड के पास में पैसा आता है तो हम में ने पैसाइघ मिल रहा है किसी ने लेंड दे रखा है किसी को तो किż तो यह जो है फेक्टर के बदले में पैमेंट हो रहा है यह कहीं निकल करके आता है एक हासी के पास में थे फर्म क्या करती है उसको इसको इस पैसे को आपके घर में आता है तो आप क्या करेंगे आप एक्सपेंडिचर कर देए एक्सपेंडिचर और फाइनल कंजम्शन फाइनल कंजम्शन यह बात आपको सब्सक्राइब बच्चे क्लिर है क्लिर है कोई डाउट किसी बच्चे को तो इस तरीके से हाउसोल्ड एक्सपेंडिचर और फाइनल कंजम्शन फाइनल कंजम्शन फाइनल कंजम्शन नहीं हो जाता है इसके वाद सको आगे कुछ भी पास आउट नहीं करती है तो इस तरीके से एक सर्कुलर फ्लो होता है फर् पैसा फर्म के अंदर लॉट गया फर्म ने फिर से बनाया फिर से पैसा उसके पास में लॉट गया और इस तेके से गुड्स और सर्विस को यूज करते वे अपनी लाइफ को थोड़ा कमफर्ट कर लेते हैं और लक्जूरियस लाइफ की तरफ हम आगे मूव हो जाते हैं जिस अब इसको लापी बत सही कह रहे हैं तो इस पे आएंगी क्यूंकि मैंने भी स्टाडिंग बता दिया मैंने आपको अभी तू सेक्टर मोडल पढ़ा रहा हूं अभी मैं इसमें बैंक भी लेकर करके आऊंगा मैं इसके अंदर मैं इंपोर्ट एक्सपोड भी लेकर करके तो सब चीज़ों पर हम डिस्कसिंग एंगे डिटेल में फिलाल आप यह समझे के एक्सपंडिचर और फाइनल कंजंप्शन क्या है हमारे पास में हाउसओल्ड है था दोनों ही तू सक्टर मोडल है ठीक है अगर मैं इसी बात को कहूं आपसे दोनों को एक ही में दिखाओ आप कुछ इस थरीके से फर्म हाउसओल्ड एक हमारे पास में हो गया फर्म हाउसओल्ड और फर्म के अंदर आप देखते हैं सबसे पहले आप मैं बात कर रहे हैं पर हाउसओल्ड से क्या चीज़े गई फैक्टर सर्विस गई और फैक्टर सर्विस आपसको पता है क्या है लैंड एक रिवाइस कर रहा हूं लेबर कैपिटल लैंड लेबर कैपिटल इंट्रेपिनियोर क्लियर वच्चे यह चीज़े एक फैक्टर सर्विस की तरह एक हाउसओल्ड के पास में जा रही है फ़र्म ने क्या कर रहा है यहां पर फ़र्म ने फाइनल गूट्स को हाउसओल्ड को भीज दिया अगर मैं बात करता हूं कि इसी चीज़ को आप ऐसे लोग बड़ा था हाउसओल्ड ने दिया वापस उटा दिया अब बात करता हूं क्या दे रही है हमें हमें फैक्टर पेमिंट कर रही है मुपूर्ण क्या कर रही हैं हमें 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 कर रही हैं दों नहीं लिखी है वह हमें फैक्टर हएं कर रही है वच्चे तो फ़शी पहले हमें क्या करा अब तर पेमिंट कर रहा और फेक्टर पेमिंट की बाद कर देखते हैं कि वह और और पर ने किसी को जो जो इंटरिपनेवर तो प्रॉफिट ले लिए जिसने पर लेंट देर रिखा तो इसको रेंट मिल गया कि अब जाले को इंटर्स मिल गया कि अब लेवर को उसका वेजिस मिल गया यह कुछ चीज़े फेक्टर पेमिंट कर रा और यह क्या हो गया अस्पंडिचर ओन कि अपस्पंडिचर ओन कि फाइनल गुड्स एन इस जर्वी सिले बचे है तो इस तरीके से चीज़ें है कि ले बच्चे है तो जो आप अंद्र वाला देख रहे हैं ग्रीन वाला जो ग्रीन कलर में देख रहे हैं जो गुट्स एंड सर्विसिस का फ्लुव है किसका गुट्स एंड सर्विस जो उसे सर्विस का फ्लुव है इसको हम उसको हम बोलते हैं यह रियल फ्लॉव और जो बच्चे आप पेंग कलर में देख रहे हैं फ्लॉव उसको हम बोलते हैं जो मनी का फ्लो है पर एक हमारा क्या हो गया मनी फ्लो यह बात समझ में आई है आपको क्लियर है को डाउड किसी बच्चे को पर दो तो यहां पर समझाने काई कि परपस्ता कि किस तरीके से एक एक काम करती है लेकिन इसे बहुत सारे सवाल है कि गवर्मेंट भी इसमें इन्वाल्ब होती है टेक्स भी पे करते हैं लोग सिर्फ विजिस आया और जो पैसा आया वो सारा का सारा हमने गुड्स पर नहीं डाल दे तौछ कि इस्तरीके को सवाल कर लिया सरी सेफिट में वापस हमने लूटाया तो क्यों बढू कान respondsxis का मληचा ने कर पाएंगगा देद स्केट वह ठीक प्र से स्नीचल कार जाते हैं करता है पैसा कि सब कुछ हम समझेंगे आज की टू सेक्टर आप जो है फ्लो के अंदर सब इतना है समझे कि कैसे काम करता है बस यहां पर कुछ भी मतले के चलिए यह बात समझ में आपको आ गई है तो एक बात साहिट से बात है कि हम एक मैक्रोट पड़ रहे हैं और सब के सब सब जन्म से ही पाते हैं फिर लौट कर मुझमें ही आते हैं तो उसी तरीके से एक हाउस होल्ड से सारी जो फैक्टर सर्वीसिस निकलती है और फाइनल बन करके पापस हाउस होल्ड के पास ही लौट करके वह आ जाती है कि यह तो था गुर्ट अगर इसी चीज़ को देखने रही हो पैसे करते हैं तो यह त सारे चीज़े हैं इस सब्सक्राइब करता हूं अच्छे समझ आए वम्मीद करता हूं नецट क्लास में चीज़ों गर आगे कंटिन्यू करेंगे थैंक यू जी थैंक यू सो मच